नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल NewsMarkets24 में। आज भारत को पीली मटर के निर्यात में रूस बना शीर्ष आपूर्तिकर्ता, कनाडा को पीछे छोड़ा से जुड़ी बड़ी खबर के बारे में बताएँगे। रूस अब भारत को पीली मटर की आपूर्ति में कनाडा को पछाड़कर शीर्ष पर पहुँच गया है। पहले इस क्षेत्र में कनाडा का वर्चस्व था, लेकिन हालिया आंकड़ों के मुताबिक रूस ने इस बाजार में आक्रामक तरीके से अपनी पकड़ मजबूत की है। कृषि प्रसंस्कृत खाद्य उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण एपीडा के अनुसार रूस की प्रतिस्पर्धात्मक कीमतें और रूबल रुपए में होने वाला व्यापार भारत के आयातकों को वहाँ से आयात बढ़ाने के लिए प्रोत्साहित कर रहा है। रूस अब पीली मटर के निर्यात में एक प्रमुख खिलाड़ी बनकर उभरा है। वह आक्रामक ढंग से और प्रतिस्पर्धी कीमतों पर अपनी मटर का निर्यात कर रहा है, जिससे भारत सहित कई देशों ने रूसी मटर का आयात बढ़ा दिया है। इसके साथ ही रूस और भारत के बीच रूबल रुपए में व्यापार की व्यवस्था ने इस प्रक्रिया को और आसान बना दिया है, जिससे आयातकों के लिए डॉलर पर निर्भरता कम हो गई है। इससे भारतीय आयातकों के लिए यह विकल्प न केवल अधिक सुविधाजनक बल्कि आर्थिक रूप से फायदेमंद भी साबित हो रहा है। यह स्थिति केवल भारत तक सीमित नहीं है। चीन के पीली मटर के बाजार में भी रूस ने कनाडा को पीछे छोड़ दिया है। पहले कनाडा चीन के पीली मटर बाजार में सत्तानवे प्रतिशत हिस्सेदारी रखता था, लेकिन अब इसका लगभग 50 प्रतिशत बाजार रूस के कब्जे में आ चुका है। इसका प्रमुख कारण चीन और कनाडा के बीच बिगड़ते रिश्ते हैं, जबकि रूस और चीन के बीच व्यापारिक संबंध मजबूत होते जा रहे हैं। एपीडा के आंकड़ों के अनुसार अप्रैल से जुलाई 2024 की अवधि के दौरान भारत ने रूस से 4.41 लाख टन पीली मटर का आयात किया। यह मात्रा दिसंबर 2023 से मार्च 2024 के बीच किए गए 4.01 लाख टन शिपमेंट से अधिक रही। दूसरी ओर कनाडा से भारत को वित्तीय वर्ष 2023 से 24 के दौरान 13.80 लाख टन मटर का निर्यात हुआ था, जो अप्रैल से जुलाई 2024 में घटकर 3.93 लाख टन रह गया। व्यापार विश्लेषकों का मानना है कि रूस से आयातित पीली मटर की कीमतें बेहद आकर्षक हैं। साथ ही भारत और रूस के बीच रुपए में होने वाला व्यापार आयातकों के लिए डॉलर की तुलना में अधिक सुविधाजनक है।
शिपमेंट खर्च भी रूस से कम है। रूस से चार दशमलव चार एक लाख टन पीली मटर के आयात पर कुल इक्कीस दशमलव दो आठ पाँच करोड़ डॉलर खर्च हुए, जबकि कनाडा से तीन दशमलव नौ तीन लाख टन मटर मंगाने पर खर्च बढ़कर बाईस दशमलव आठ चार नौ करोड़ डॉलर हो गया। अक्टूबर से नवंबर 2024 के लिए रूसी पीली मटर का मूल्य 425 डॉलर प्रति टन चल रहा है, जबकि कनाडाई मटर की कीमत 460 डॉलर प्रति टन है। रूस में हाल के वर्षों में पीली मटर का उत्पादन तेजी से बढ़ा है, जिससे वह भारत और अन्य देशों के लिए एक प्रतिस्पर्धी आपूर्तिकर्ता बनकर उभरा है। रूस के आक्रामक निर्यात और प्रतिस्पर्धात्मक कीमतों ने उसे भारत को पीली मटर आपूर्ति में शीर्ष स्थान पर पहुंचा दिया है। रुपए में व्यापार और कम शिपमेंट खर्च ने भारतीय आयातकों के लिए इसे एक बेहतर विकल्प बना दिया है, जबकि कनाडा की हिस्सेदारी घट रही है। खबर में सिर्फ इतना ही। इसी तरह के न्यूज़ जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और NewsMarkets24 देखते रहे।